Hello Traders, आज फ्राइडे का दिन है और मे भी कल यानी कि सैटरडे को इस वीडियो को हम पब्लिश करेंगे अपने चैनल के ऊपर। देखिए एसबीआई को हमने ट्रेड किया था, ये कुछ सपोर्ट एरियाज हैं और हाँ एक इंपॉर्टेंट Candle यानी कि डे की जो सबसे पहली फर्स्ट Candle जो एक पॉजिटिव Candle बनती है उसके ऊपर एक डिस्कशन करेंगे। इससे पहले एसबीआई को डे टाइम फ्रेम पर देखते हैं। देखिए यहाँ पर एक Candle हम मार्क करेंगे, जस्ट लाइक के एक जो हमारी एरिया बन रहा है पूरा का पूरा एक ये वाली ग्रीन Candle के थ्रू हम उस एरिया को मार्क करेंगे। जैसे अब अगर हम इस ग्रीन वाली Candle के जस्ट टॉप के ऊपर एक लाइन पुटअप कर देते हैं तो आप देखोगे पिछले चार दिन से जो प्राइस गिर रहा है ना वो इसी लेवल से गिर रहा है और यहाँ पर वॉल्यूम्स के एक अच्छे खासे कंफर्मेशन हमको मार्केट दिखाना चाह रही है। अगेन जब लोअर टाइम फ्रेम पर जब आप यहाँ पर आओगे तो देखेंगे कि प्राइस अपने इस रेड वाली लाइन को जो अप साइड में हमने लाइन ड्रॉ की वहाँ से देखिएगा कि प्राइस किस तरह से रिजेक्ट हो रहा है और डाउन साइड के सपोर्ट एरियाज पर आकर के प्राइस हमारा रुक रहा है। यहाँ पर कुछ हम एरोज ड्रॉ करेंगे, जैसे कि फर्स्ट एरो जो अपना बनेगा कि यहाँ से ये एक अपना सपोर्ट एरिया, इसके देखिए ऊपर down up down up down, देखिए वहीं रेड लाइन पर चला गया प्राइस, फिर यहाँ से नीचे गिर गया। अगेन देखिए हमारी रेड वाली लाइन के पास में जाकर के प्राइस दो बार नीचे गिरा है यहाँ से, और कल के trading सेशन में अगेन प्राइस हमको एग्जैक्ट सपोर्ट लेवल पर मिला, जहाँ से हमने इसके अंदर लगभग लगभग वन टू, वन पॉइंट फाइव से ज़्यादा का जो प्रॉफिट है बुक किया था, वन पॉइंट फाइव परसेंट से ज़्यादा स्टॉक चला था। तो अभी इस स्टॉक को देखेंगे, एनालाइज करेंगे इसको डे और हायर टाइम फ्रेम पर। और अगेन I am saying कि डे की जो फर्स्ट पॉजिटिव Candle होती है, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे नाइन फोर्टी पर ये Candle फॉर्म हुई थी और एग्जैक्ट इसकी जो volume है इस Candle के ऊपर डिस्कशन करेंगे। इसको आप सिर्फ एसबीआई में नहीं, किसी भी स्टॉक को किसी भी टाइम फ्रेम पर यूज़ कर लेना, बहुत हेल्प करेगा। वीडियो अगर अच्छा लगता है ना तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक, कमेंट और अगर आप नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। यहाँ पर अब हम लोग अपनी ट्रेड बुक ओपन करते हैं। सो ट्रेड बुक में सो ओके प्री लॉगिन है। सो पोजीशन बुक ओपन करते हैं। सो पोजीशन बुक में आप देखोगे ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है sixteen thousand fifty five rupees का एक राउंड फिगर का प्रॉफिट है। और कल की जो मार्केट रही ना वो भी एक डिसेंट सी मार्केट रही है, उसने एक डाउन साइड का ही मोमेंटम देखा। तो जितने भी ज़्यादातर स्टॉक्स हमारे गिरे ही हैं। ऑर्डर बुक आप ओपन करोगे यहाँ पर तो ऑर्डर बुक में देखेंगे वन नाइन डबल जीरो लगभग उन्नीस सौ क्वान्टिटीज़ के साथ ये ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था। एंड पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। ओके, सो उन्नीस सौ क्वान्टिटीज़ के साथ जो ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया है, एंट्री हमारी यहाँ पर थी five two nine point one five पर, स्टॉप लॉस five three zero point seven zero के हमारे स्टॉप लॉस थे और प्रॉफिट्स जो हमने इसके अंदर बुक किए थे five two zero point seven zero पर जितने प्रॉफिट्स थे सारे के सारे हमने बुक कर लिए थे। तो एक अच्छी खासी मार्केट हमारी रही है आज की। एंड ऐसे देखते हैं तो पोजीशन बुक में वापस चलेंगे। सो सिक्सटीन थाउजेंड का जो प्रॉफिट है हमारा, हम देखेंगे पूरे वीक का हमारा हाईएस्ट प्रॉफिट रहा है, पूरे वीक का। तो लगभग फोर्टीन थाउजेंड, ट्वेल्व थाउजेंड के अराउंड के अपने प्रॉफिट्स रहे हैं लास्ट वीक के। और ये हमारा जो आज का मार्केट, आज के मार्केट ने हमको दिया, एक अच्छा सा प्रॉफिट हमें आज की मार्केट ने दिया। एसबीआई को ट्रेड करने से पहले अपने पब्लिक और प्राइवेट टेलीग्राम चैनल पर हमने शो कर दिया था कि पाँच सौ फाइव थ्री वन के नीचे हम इसको सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट ही करेंगे, हमें बाइंग साइड में जाना नहीं है, हम इसको पाँच सौ इकतीस के नीचे सिर्फ शॉर्ट करने के लिए ही देख रहे हैं। ओके, सो thanks and आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एसबीआई को सबसे पहले हमें काम करते हैं, डे टाइम फ्रेम पर चलते हैं और यहाँ से जितनी मार्किंग्स हैं फोर मार्किंग्स सबको डिलीट कर देते हैं।
आप जस्ट यहाँ पर सिर्फ एक चीज़ ये देखो, volume को चलिए हम ऑफ कर देते हैं। यहाँ पर सिर्फ आप एक काम करो, हाई को हम मार्क कर, हाई के बाद में प्राइस ने किया क्या, ये किस तरह से नीचे की तरफ गिरी है और जो जिस स्विंग ने हाई लगाया है एक्चुअली ये किस स्विंग को ब्रेक करके अपसाइड की तरफ आई थी। ये देख रहे हैं कि प्राइस ने थर्ड ऑफ अगस्त को जो हाई लगाया था, इसके पहले प्राइस का जो लो लगा हुआ था ये इन दो कैंडल्स ने मिलकर के लगाया था। कह सकते हैं ना हम लोग कि ये वाली जो अपनी Candle थी ये एक मदर Candle बनी थी, ये ब्लैक वाली, इसने एक मदर Candle बनाया और इस मदर Candle के हाई को ब्रेक करके प्राइस ऊपर ही और इसने एक स्विंग हाई लगा दिया। और जब से ये स्विंग हाई लगा है, अब अगर हम इस वाली रेंज को डिलीट कर देते हैं तो आप देखोगे कि प्राइस हमारा उस लेवल, उस रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है, है ना, इस वाले लेवल के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। अचानक से इसके अंदर देखिए ब्रेकआउट हो गया, प्राइस ने एक गैप डाउन दिखा दिया क्योंकि ये लेवल काफ़ी स्ट्रॉन्ग था। यहाँ पर प्राइस ने एक बार नीचे की दिशा में निकलने की कोशिश की, बट प्राइस यहाँ से अगेन मेरा अप, और फिर हमारा प्राइस देखिए सीधे नीचे की तरफ गिर गया, एक गैप डाउन हो गया। अगेन प्राइस को अगर नीचे की दिशा में गिरना तो ये गिर जाता ना, प्राइस ने क्या किया, फिर से ये ऊपर की तरफ चला गया। मतलब एक डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट दिखा देने के बाद में प्राइस हमारा अगेन अप साइड की तरफ और फिर से five two six point seven five इस वाले लेवल, इस रेंज के अंदर ही ये ट्रेड करने लगा। अब जब हम यहाँ पर आ रहे हैं कि प्राइस जो अप साइड की तरफ गया था, ऊपर की दिशा में ये जो गया है, यहाँ पर सबसे लास्ट जो ग्रीन Candle बनी थी वो ये वाली थी, अभी हमने बताया था ना आपको। अब ये जो ग्रीन वाली Candle है, आप जस्ट एक काम करो, इसका हाई मार्क कर लो। हाई मार्क करने के बाद में हमें देखना क्या है कि क्या इस हाई के पास से प्राइस का कुछ सिग्निफिकेशन हमें नजर आ रहा है, क्या देखने को मिल रहा है कि इस हाई के पास से प्राइस हमारा लगातार कुछ दिन से नीचे की दिशा में गिर रहा है, क्या ऐसा नहीं दिख रहा हमको? यहाँ से भी नीचे की तरफ गिरा, ये मोमेंटम, अगेन ये वाला मोमेंटम, और फिर से जो प्राइस हमें लास्ट trading सेशन में दिखाई दिया इस वाले लेवल के नीचे ही दिखाई दिया। समझ पा रहे हैं? मतलब कि एक तो ये वाली अपनी Candle, ये मदर Candle, इसके नीचे प्राइस हमारा नहीं जा रहा था, इसने एक गैप डाउन दिखा दिया और तब से प्राइस हमारा नीचे की दिशा में ही ट्रेड कर रहा है। अगेन प्राइस हमारा सेम लेवल, जिस लेवल को ब्रेक डाउन किया था उस लेवल के अंदर जाकर के ये ट्रेड कर रहा है। और इस रेंज के अंदर five to six point seven five के अंदर जो अपनी ग्रीन Candle बनी है, प्राइस इसके ऊपर नहीं निकल पा रहा है, इस रेंज के नीचे नीचे ही ये ट्रेड कर रहा है, नीचे की दिशा में ये ट्रेवल कर रहा है। ये तो बात हो गई हमारी प्राइस की। अब आ जाते हैं यहाँ पर वॉल्यूम्स को ऑन कर लेते हैं। जब आप यहाँ पर वॉल्यूम्स देखोगे तो प्राइस मेरा ऊपर की दिशा में जा रहा है, बट यहाँ पर जो वॉल्यूम्स हैं ये भी अप में है। ये देख रहे हैं आप कि प्राइस भी अप में है और वॉल्यूम्स भी मेरी अप में है, मतलब कि ये एक स्ट्रॉन्ग मोमेंटम है। अगेन जब यहाँ से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिरा है तो वॉल्यूम्स फिर से बढ़ रही हैं। फिर से हम कह सकते हैं कि प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आया और इसने जो अपना सपोर्ट ब्रेक किया है ना, ये एक अच्छी खासी volume के साथ ब्रेक किया है।
मतलब कि वॉल्यूम्स ने हमारा जितना भी सपोर्ट कर था, यहाँ पर अपनी क्वांटिटीज़ को हैक किया एक तरह से। यहाँ पर स्टॉप लॉसेस गए लोगों के। अब इसके बाद में देखिए क्या हुआ है कि प्राइस हमारा जिस Candle के अंदर volume आई है, इस Candle के नीचे नहीं निकला है। यहाँ पर देखो कि प्राइस हमारा हमारी इस Candle के नीचे नहीं निकला, यहाँ से ये ऊपर ही चला गया। इस हैवी वाली volume से प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया और ऊपर ये गया कहाँ पर है, हमारी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई की रेंज के अंदर जा कर के ये ट्रेड करा है। आप समझ पा रहे हो ना, इन तीनों चीज़ों को आप आपस में मैच करने की कोशिश करो। एक लेवल को प्राइस हमारा ब्रेक करके नीचे की तरफ जाता है, बट डाउन साइड की तरफ गिर जाने के बाद में प्राइस हमारी इस हैवी volume की Candle को ब्रेक नहीं कर पाता और यहाँ से प्राइस हमारा सपोर्ट लेकर के फिर ऊपर की तरफ चला जाता है। अगेन जब five two six point seven five यानी कि इस वाली Candle की रेंज के अंदर जब जा रहा है प्राइस, तो यहाँ पर हम देख रहे हैं जो सबसे लास्ट ग्रीन Candle फॉर्म हुई है हमारे लेवल, हमारी रेंज के अंदर जो ग्रीन वाली Candle फॉर्म हुई है, प्राइस अब उस रेंज को ब्रेक नहीं कर पा रहा है। अब यहाँ पर जो रेजिस्टेंस का काम कर रही है Candle वो है ट्वेल्थ ऑफ अगस्त की Candle. ट्वेल्थ ऑफ अगस्त की Candle से प्राइस हमारा बार बार नीचे की दिशा में गिर रहा है। हायर टाइम फ्रेम पर हमने क्या देखा कि five three one point eight zero ये एक रेजिस्टेंस लेवल है। अगर प्राइस को गिरना है और इस लेवल के नीचे ही अगर ये है तो ये गिर सकता है। अब हम आ जाते हैं सीधे लोअर टाइम फ्रेम पर यानी कि फाइव मिनट पर। प्राइस आप देखोगे यहाँ से सीधे गिरता ही चला जा रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है। और यहाँ पर हमने आपसे क्या बताया कि डे की जो फर्स्ट Candle बन रही है हमारी, जो सबसे पहली Candle बनी है वो ये वाली Candle बनी है, समझ पा रहे हैं। अब अगर प्राइस को नीचे की तरफ गिरना है तो गिर जाए। अब यहाँ पर अगर हमें एंट्री करनी तो हम डायरेक्ट ऐसे तो एंट्री नहीं कर पाएंगे, हमें कुछ ना कुछ तो अपने कहीं पर एक जगह ऐसी चाहिए जहाँ पर प्राइस हमारा आकर के रुके, कि जहाँ से हमें स्विंग्स भी मिल रहे हैं, जहाँ पर हम अपने स्टॉप लॉसेस लगा लें और एक सपोर्ट एरिया मिल जाए जहाँ से हम इसको ट्रेड कर दें। अब अगर प्राइस नीचे की तरफ गिर, गिरते हुए पे हमें नहीं मालूम है ना कि प्राइस कहाँ से ऊपर की तरफ भाग जाएगा। अब मान लो इस एक Candle के पास हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया होता है, यहाँ से हमने इसको शॉर्ट किया, अब शॉर्ट करते ही प्राइस हमारा सीधे ऊपर की तरफ। अब क्योंकि स्टॉप लॉस लगाने के लिए मेरे पास कोई एरिया नहीं बनना तो हम स्टॉप लॉस कहाँ पे लगाएंगे, तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि प्राइस हमारा स्टॉप लॉस हिट कर दे। बट जब हम इस ग्रीन वाली Candle के नीचे प्राइस के निकलने का वेट कर रहे हैं, उस कंडीशन में हम देख रहे हैं कि एक्चुअली हमें यहाँ पर एक स्विंग भी मिल चुका है जहाँ पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगाए थे। Five two nine point one five यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था और इस वाले स्विंग के ऊपर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया। और जो टारगेट्स वगैरह बुक किए थे, टेलीग्राम अपने ग्रुप में हम सभी लोगों को इन्फॉर्म करते जा रहे थे कि प्राइस को कब होल्ड करना है और कब वहाँ से निकलना है। तो यहाँ पर हमने एक्चुअली क्या किया कि ये डाउन साइड के जो एरियाज थे ना, यहाँ पर कहीं अपने प्रॉफिट्स वगैरह बुक कर लिए थे। ओवरऑल जो अपना ट्रेड था वो ये था। अभी हमने आपको क्या समझाया, डे टाइम फ्रेम पर जो अपनी कैलकुलेशंस थी वो बताई, और लोअर टाइम फ्रेम पर जिस एक Candle को हमने देखा उस एक सिंगल सिंपल Candle को हमने बताया। अब बात करते हैं कि डे की जो फर्स्ट पॉजिटिव Candle होती है उसका क्या इंपॉर्टेंस होता है, उसका क्या रोल प्ले होता है। तो इसको समझने के लिए इस चार्ट को हम हाइड कर देते हैं थोड़ी देर के लिए। अब आप ऐसे समझो इसको, कि प्राइस हमारा लगातार अप साइड की तरफ जा रहा है, लगातार अप साइड की तरफ जा रहा है, और यहाँ पर जो सबसे पहली बियरिश Candle आपको मिलेगी उसका क्या इंपॉर्टेंस होगा। ऊपर की दिशा में जा रहा है प्राइस और यहाँ पर एक बियरिश Candle फॉर्म हो गई, इसका अपना इंपॉर्टेंस होता है। अब प्राइस किस दिशा में ट्रेड कर रहा है और हम किस स्टॉक को कब देख रहे हैं इसके ऊपर डिपेंड करता है। और हाँ, प्राइस का लेवल क्या है हमारा, प्राइस के लेवल आइडेंटिफिकेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि इस Candle का हाई इंपॉर्टेंट होगा या इस Candle का लो इंपॉर्टेंट होगा। ये दूसरी चीज़ हो गई, इसको भी अगर समझाने जाएंगे तो काफ़ी समय ये कंज्यूम कर लेगा कि कब किस एक Candle का हाई और लो इंपॉर्टेंट होगा। बट यहाँ पर एक चीज़ आप ये मान करके चलो कि यहाँ पर दोनों ही कंडीशंस में ये एक Candle बड़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, इस Candle का अपना एक सिग्निफिकेशन होता है। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि अभी हम डे की फर्स्ट पॉजिटिव कैंडल्स के ऊपर डिस्कशन करने वाले थे, नेगेटिव Candle कहाँ से गई। हम दोनों तरफ से देख रहे हैं इसको। डे की फर्स्ट पॉजिटिव Candle हमें देखनी है कि जब हमारा प्राइस खुलते ही नीचे की तरफ बिल्कुल गिरने लगे, खुलते ही वो गिरने लगे। और इस कंडीशन में जो हमारी पॉजिटिव Candle, सबसे पहली वाली जो Candle होती है ना, कि प्राइस ने खुलते में ही हमें इसने एक पॉजिटिव Candle दिखा दी, मतलब प्राइस गिरा और यहाँ पर जो पहली पॉजिटिव Candle बनी इसका अपना एक इंपॉर्टेंस होता है। और प्राइस खुलते ही अप साइड की तरफ भाग रहा है तो यहाँ पर जो नेगेटिव Candle बन रही है इसका अपना एक अलग इंपॉर्टेंस होता है। दो एग्जाम्पल लेंगे, ज़्यादा एग्जाम्पल्स नहीं लेंगे इसके। देखिए एसबीआई को ही जब हम पिछला डाटा इसका अगर हम रीड करना चाहें तो देखिए यहाँ पर कुछ कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। जस्ट दोनों ही कंडीशंस को आप देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है। जैसे कि प्राइस हमारा खुलते ही नीचे की तरफ गिरा, यहाँ पर इस Candle का जो लो होता है ना ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा। जब तक प्राइस हमारा हमारे इस लेवल के नीचे है ना, ये एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा। जब तक प्राइस हमारा हमारे इस वाले लेवल के नीचे है ये एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क करेगा यहाँ से। और जैसे ही प्राइस हमारा हमारे इस वाले लेवल को ब्रेक करके अप साइड की तरफ अगर निकलता है तो आपको एक अच्छा मोमेंटम मिल जाएगा। कहाँ से? जहाँ से प्राइस हमारा गिरा है। यहाँ पर गिरा किस जगह से है? यहाँ पर हम लोग एक काम करते हैं ना, अपना आज का या तो ओपन या क्लोज प्राइस, कुछ भी नाइन फिफ्टीन का आप मार्क कर लो, आप ओपन प्राइस लेकर के चलो, ओपन प्राइस तक मोमेंटम हो सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटीज़ रहती हैं कि ओपन प्राइस तक मोमेंटम आपको मार्केट दिखा सकते हैं अगर ये अपसाइड की तरफ जाती है तो। यहाँ पर देखिए प्राइस हालांकि इसके ऊपर की तरफ भी गया है, बट एक जो ओपन प्राइस होता है ना ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। और नेक्स्ट डे देखिए ये जो Candle हमने मार्क की है, क्योंकि ये सपोर्ट एरिया है तो प्राइस ने क्या किया है, नेक्स्ट डे भी जो मोमेंटम दिखाया है हमको इस लेवल से ही दिखाया है, इसी जगह से दिखाया है। यहाँ देखिए प्राइस गिर के उस लेवल तक आया और नेक्स्ट डे मार्केट जो ऊपर की तरफ गई है सेम लेवल्स उठ करके प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ गया है। क्या ज़रूरी था कि प्राइस हमारा इस लेवल से ही उठ करके ऊपर की तरफ जाए, वो और भी तो नीचे की तरफ आ सकती थी या ऊपर से ही वो अपसाइड की तरफ ही निकल जाती। बट प्राइस एक्चुअली यहाँ पर सपोर्ट लेने के लिए आया और इसने मोमेंटम अपसाइड की तरफ दिखा दिया, इसने ओपनिंग दी और अपसाइड की तरफ चला गया। आगे भी चल करके जो प्राइस आप देखोगे कि अगर ये यहाँ पर देखें जो इसने ग्रीन Candle फॉर्म किया, प्राइस ने जो गिरते समय में जो ग्रीन Candle फॉर्म की, इस एरिया में आकर के प्राइस हमारा रुका।
इसी एरिया में प्राइस हमारा सस्टेन हुआ और यहाँ से नीचे की तरफ, यहाँ देख पा रहे हो उसने एक सपोर्ट बना दिया। लास्ट trading सेशन में ये ग्रीन Candle इसने एक सपोर्ट बना दिया। आप और पीछे से देख लो इसको, एसबीआई है, प्राइस हमारा खुलते ही नीचे की तरफ गिरा, लेकिन जो सबसे पहली पॉजिटिव Candle बनी हमारी वो ये वाली Candle थी। ये देख रहे हैं, ये Candle ही हमारी इंपॉर्टेंट Candle बन जाती है। कैसे इसका यूज़ होगा, ट्रेड को किस तरह से देखते हैं, कैसे इन कैंडल्स के थ्रू ट्रेड वगैरह कैसे एग्जीक्यूट करते हैं, ये दूसरे टॉपिक हो जाते हैं। जस्ट यहाँ पर जो हम डिस्कशन कर रहे हैं वो डे के फर्स्ट Candle की इंपॉर्टेंस की बात कर रहे हैं। हालांकि जब हम इसका यूज़ करने आते हैं अपने ट्रेड एग्जीक्यूशन में या फिर टारगेट आइडेंटिफिकेशन में या फिर एंट्री करने के पर्पज़ से भी हम देख रहे हैं, या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लोअर टाइम फ्रेम पर जब मार्क कर रहे हैं, काफ़ी तरह से इस Candle का यूज़ कर लेते हैं। अब एक और एग्जांपल ले लेते हैं। यहाँ पर देखिए यूपीएल का चार्ट अपना ओपन है, सारी मार्किंग्स को हम हटा देते हैं। अब कोई भी एक, जैसे यहाँ पर देखिए प्राइस हमारा खुलते ही नीचे की तरफ भागा, नीचे की तरफ गिरा। यहाँ पर फर्स्ट वाली Candle, ये ग्रीन Candle आप देख रहे हो, इस ग्रीन Candle के लो के बाद में देखिए क्या हुआ है, मार्केट ने क्या मोमेंटम दिखाया आपको। कोई भी प्राइस हो, कोई भी स्टॉक हो, आप उठा लो, है ना। लेकिन ऐसा नहीं कि किसी भी लेवल से आपने उठा लिया उसको ट्रेड करने के लिए बैठ गए। काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले हमें इस Candle के पास में देखनी होती हैं, इसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, लेकिन सही जगह पर इसका यूज़ होना चाहिए तब। ओके, आई होप कि ये पॉइंट्स आपको समझ में आए होंगे। जो भी चीज़ें बताई हैं हमने उसको सही से देखिए। वीडियो अगर समझ में नहीं आया है तो उसको रिवाइज़ करिए, एक बार फिर से देखिए, और फिर भी अगर कुछ क्वेश्चन रह जाता है तो कमेंट सेक्शन में एक अपना क्वेश्चन ड्रॉप कर दिए, उसका रिप्लाई हम ज़रूर से ज़रूर करेंगे। थैंक्स एंड आई होप कि वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में पड़ा हुआ है, आप चाहो तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव मार्केट में जितना भी हो सकता है सपोर्ट वहाँ पर हमारा कंटिन्यू चलता रहता है। So thanks and we will meet again.